नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube channel GK with RK में। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं अठारह की क्रांति से संबंधित महत्वपूर्ण 20 प्रश्न। दोस्तों अठारह की क्रांति से यदि प्रश्न पूछे जाते हैं तो इन्हीं 20 प्रश्नों में से पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को आप यदि शुरू से अंत तक देखेंगे तो आपका ये अठारह का जो क्रांति है इससे संबंधित सारे प्रश्न क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे शुरू कर लेते हैं। तो देखिए हमारा जो पहला प्रश्न यहाँ पे है, पहला प्रश्न है अठारह का विद्रोह किसने शुरू किया था? तो देखिए अठारह का जो विद्रोह शुरू किया था वो सिपाहियों ने शुरू किया था। बात ऐसा था दोस्तों कि सन अठारह में 29 मार्च के दिन बैरकपुर छावनी ने मंगल पांडे एक सैनिक था, सिपाही था, उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ क्या किया, विद्रोह के लिए आह्वान कर दिया। तो इसीलिए इसी दिन को अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह शुरू हो गया। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का दूसरा नाम भी जाना जाता है राष्ट्रीय आंदोलन के नाम से, तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। दूसरा प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रशासनिक परिणाम शक्ति, परिणाम शक्ति का अंतरण था। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश सम्राट को। बात यहाँ पे क्या है, प्रशासनिक परिणाम शक्ति का अंतरण करने का कहने का मतलब ये है कि अठारह सौ अंठावन ईस्वी में ब्रिटिश संसद द्वारा पारित कानून द्वारा शासन का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर के ब्रिटिश सम्राट को दे दिया गया, इसीलिए इसको कहा गया प्रशासनिक परिणाम शक्ति का अंतरण। अगला प्रश्न है बहादुर शाह था। तो देखिए बहादुर शाह कौन था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अंतिम मुगल शासक। बहादुर शाह मुगल शासक का, यानी कि मुगल शासक का, मुगल का जो है सो अंतिम शासक था। देखिए बहादुर शाह द्वितीय अंतिम मुगल शासक था और इसको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान इसे पकड़ के रंगून जेल में बंद कर दिया गया था, वहाँ पे इसको कैद कर दिया गया था। तो बहादुर शाह द्वितीय था अंतिम मुगल शासक, ठीक है, उसको ध्यान में रखेंगे आप। अगला प्रश्न देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल। बात करें कि लॉर्ड कैनिंग का जो कार्यकाल था वो कितना था, तो देखिए अठारह सौ छप्पन से लेकर के अठारह सौ बासठ तक इसका कार्यकाल था। किसका? तो लॉर्ड कैनिंग का। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ये गवर्नर जनरल था। अगला प्रश्न है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह निम्न स्थानों पर हुआ था, उनका सही क्रम बताइए। तो देखिए ऑप्शन नंबर एक में यहाँ पे झांसी, दो में मेरठ, तीन में दिल्ली और चार में बैरकपुर। तो किस क्रम में हुआ, कहाँ पे पहले हुआ, उसका आंसर देना है आपको। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चार दो तीन एक, यानी कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह सर्वप्रथम, यहाँ पे हम डेट के साथ आपको बता दे रहे हैं, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर में मंगल पांडे के द्वारा किया गया। उसके बाद द्वितीय नंबर में आया दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में हुआ विद्रोह और बारह मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ के विद्रोही सैनिकों ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया। उसके बाद क्या हुआ, जून अठारह सौ सत्तावन में झांसी में सैनिकों ने विद्रोह कर लक्ष्मीबाई को शासिका घोषित कर दी। तो इस तरह से आपका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर में बैरकपुर, दो नंबर में मेरठ, तीन नंबर में दिल्ली और चार नंबर में झांसी।
अगला प्रश्न हमारा है, कानपुर के गदर का नेतृत्व किसने किया था? तो देखिए कानपुर के गदर का जो नेतृत्व करने वाले व्यक्ति थे वो थे नाना साहिब। नाना साहिब ने 5 जून अठारह सौ सत्तावन को विद्रोहियों को कानपुर को अंग्रेजों से छीन लिया। यहाँ नाना साहिब ने गदर का नेतृत्व किया था, ठीक है। कब किया था? तो 5 जून अठारह सौ सत्तावन को। अगला प्रश्न हमारा है, लाल किले में मुगल अस्तित्व किसके पतन के साथ समाप्त हो गया? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Bahadur Shah Zafar. Bahadur Shah Zafar के शासनकाल समाप्त होते ही क्या हुआ, लाल किले में मुगल का अस्तित्व क्या हुआ, बिल्कुल पूरी तरह से खत्म हो गया। अगला प्रश्न हमारा है आठ नंबर प्रश्न, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन में रानी की उद्घोषणा जारी करने के लिए शाही दरबार कहाँ आयोजित किया गया था? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा इलाहाबाद। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन में रानी की उद्घोषणा जारी करने के लिए इलाहाबाद में शाही दरबार का आयोजन किया गया था। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश शासन ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत पर प्रभुसत्ता किस वर्ष प्राप्त की थी? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्ष अठारह सौ अंठावन ईस्वी में। एक नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को रानी के द्वारा उद्घोषणा जारी किया गया और इसी उद्घोषणा के तहत क्या हुआ, भारत का शासन सीधे ब्रिटिश ताज के अंतर्गत आ गया। तो इसको ध्यान में रखेंगे अठारह सौ अंठावन ईस्वी में। अगला प्रश्न है, सेना भर्ती अधिनियम कब लागू हुआ? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो देखिए सेना भर्ती अधिनियम जो लागू हुआ था वो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में लागू किया गया था। देखिए ये कब किसके द्वारा लागू किया गया था? तो लॉर्ड कैनिंग के द्वारा अठारह सौ छप्पन में सेना भर्ती अधिनियम लागू किया गया और सेना को आदेश दिया गया कि ये सेना वही सेना के रूप में वही भर्ती होंगे, हम जिसको जहाँ पे बोलेंगे ड्यूटी करने के लिए उसको वहाँ पे जाना पड़ेगा। तो ये उनका क्या था, उद्घोषणा था उनका क्या था कि पहले ये कबूल करवा लेता था कि हाँ हम करेंगे, चाहे आपको करना पड़ेगा ऐसा। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के आंदोलन का लक्ष्य क्या था? तो गांधी जी के विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का जो लक्ष्य था वो कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन करना था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। एक ही उद्देश्य था इसका, कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन करना, स्वदेशी स्वदेशी उद्योगों को अधिक मजबूत करना। अगला प्रश्न देखिए, भारत के अधिकार क्षेत्र का दर्जा यानी कि जिसे डोमिनियन स्टेट्स भी कहा जाता है, किस तारीख को मिला? तो डोमिनियन स्टेट्स का कहने का मतलब है कि भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग देश बन गया। तो भारत जो देश बना अलग वो किस तारीख को बना? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। देखिए एक्चुअली हुआ ये था कि माउंटबेटन योजना के आधार पर 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता विधेयक पेश किया गया तथा 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को इसे स्वीकृति मिल गई।
इसी के अनुसार देश को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को दो डोमिनियन, जिसमें भारत और पाकिस्तान शामिल था, इस प्रकार भारत को इसी तिथि को डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा पार्टी दर, दर, दर्जा प्राप्त हो गया, ठीक है, आप ध्यान रखेंगे इसको। अगला प्रश्न देखिए, गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षाएं निम्नलिखित में निम्नलिखित में से कौन सी हैं? तो महत्वपूर्ण शिक्षा जो गांधी जी का है वो कौन कौन सी शिक्षा है, चार ऑप्शन आपके सामने है, सत्य, अहिंसा, धर्म और सत्याग्रह। तो देखिए इसका जो उनका शिक्षा है सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो। गांधी जी का जो शिक्षा था वो सत्य था और अहिंसा था। बात करें सत्याग्रह का, तो सत्याग्रह जो था गांधी जी का एक प्रमुख अस्त्र था किसी भी चीज़ को मनाने के लिए अंग्रेजों से, वो क्या करते थे, सत्याग्रह करते थे। गांधी जी सच्चे समर्थक थे किस चीज़ का? तो देखिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, गांधी जी सच्चे समर्थक थे कुटीर उद्योगों का। किस चीज़ का समर्थक थे? तो कुटीर उद्योगों का सच्चे समर्थक थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्वराज पार्टी के सदस्य थे? तो मोतीलाल नेहरू, सरदार पटेल, गोपाल कृष्ण गोखले और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल एक। देखिए स्वराज पार्टी का जो सदस्य थे इनमें से, यानी कि जो ऑप्शन दिया गया है उसमें से सिर्फ मोतीलाल नेहरू ही थे स्वराज पार्टी के सदस्य। अगला प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए, किसकी विफलता के बाद स्वराज पार्टी बनाई गई थी? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन जब विफल हो गया उसके बाद स्वराज पार्टी की स्थापना की गई। इसकी स्थापना कब किया गया था स्वराज पार्टी का? तो उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में किया गया था। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो सी आर दास, और महासचिव कौन थे? तो मोतीलाल नेहरू थे। अगला प्रश्न है, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी बनाई थी। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, असहयोग आंदोलन के बाद। असहयोग आंदोलन के बाद सी आर दास और, और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास संस्थापक सदस्य थे, यानी कि सी आर दास हम लोग भी जो पढ़ते आप आ रहे हैं तो वो चितरंजन दास इनका पूरा नाम है इसका। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, स्वराज पार्टी, ठीक है। तो मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास संस्थापक थे स्वराज पार्टी के। और इस वीडियो का जो अंतिम प्रश्न है हमारा, लंदन में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किसकी चर्चा के लिए किया गया था? तो लंदन में जो गोलमेज आयोजन का जो आयोजन जो किया गया था किसकी चर्चा के लिए किया गया था? तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा भारत का भावी संविधान के लिए। भारत का भावी संविधान के लिए लंदन में गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया था। तो दोस्तों ये दोस्तों हमारा ये बीस इंपॉर्टेंट प्रश्न था। तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और रोज जीएस का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.